प्रिय साथियों, आज हम किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तनों के बारे में जानेंगे। शारीरिक वृद्धि एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। किशोरावस्था 10 वर्ष की उम्र से प्रारंभ होकर 19 वर्ष की आयु तक रहती है। किशोरावस्था के दौरान किशोर किशोरियों के शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं। यह परिवर्तन लड़के और लड़कियों में अलग-अलग होते हैं। यौवन काल शारीरिक एवं भावात्मक परिवर्तनों की शुरुआत है, जिसके कारण प्रजनन परिपक्वता का विकास होता है। पहला परिवर्तन जो आमतौर पर आप लोगों ने पहले से ही अनुभव किया होगा, वो शारीरिक वृद्धि में अचानक वृद्धि तीव्रता है। इस समय शरीर की लंबी हड्डियों अर्थात हाथ एवं पैरों की हड्डियों की लंबाई की वृद्धि होती है। प्रारंभ में लड़कियां लड़कों की तुलना में अधिक तेजी से बढ़ती हैं, लेकिन लड़के 17 या 18 वर्ष की आयु होते-होते अपनी अधिकतम लंबाई प्राप्त कर लेते हैं। किशोरावस्था का अंत होते-होते लड़कों की हड्डियां मजबूत व भारी हो जाती हैं और उनकी मांसपेशियां भी लड़कियों की अपेक्षा लगभग दुगनी हो जाती हैं। दूसरा है शारीरिक आकृति में परिवर्तन। किशोरावस्था के समय लड़के और लड़कियों की शारीरिक बनावट में भी परिवर्तन होता है। लड़कों के सीने चौड़े व कंधे मजबूत हो जाते हैं, जबकि लड़कियों के कूल्हे या कमर का निचला भाग चौड़ा हो जाता है। तीसरा है स्वर में परिवर्तन। किशोरावस्था में लड़कों के लैरिंक्स यानी स्वर यंत्र का आकार बढ़ जाता है, जिससे उनकी आवाज़ भारी हो जाती है। लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर यंत्र गले के सामने की ओर उभरे हुए भाग के रूप में दिखाई देता है, जिसे एडम्स एप्पल या कंठमणि कहते हैं। चौथा है जनन अंगों का विकास। किशोरावस्था में लड़के लड़कियों में प्रजनन अंग भी विकसित होने लगते हैं। लड़कियों में माहवारी की शुरुआत तब होती है जब अंडाशय पूरी तरह विकसित हो जाते हैं और परिपक्व अंडों को उत्पन्न करने लगते हैं। लड़कों में शिश्न और वृषण जैसे अंग पूरी तरह से विकसित होकर वयस्क आकार में पहुंच जाते हैं। इसी समय लड़के एवं लड़कियों में द्वितीयक यौन लक्षण भी विकसित होते हैं, जैसे बगल में प्रजनन अंग के आसपास बाल आना। लड़कों के चेहरे व छाती पर बाल आने लगते हैं तथा लड़कियों में स्तनों का विकास होने लगता है। किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तन हार्मोन्स द्वारा नियंत्रित होते हैं।
किशोरावस्था के साथ ही लड़कों में वृषण पौरुष हार्मोन अथवा टेस्टोस्टेरोन का स्राव शुरू कर देता है। यह लड़कों में परिवर्तनों का कारक है, जैसा कि हमने पहले जाना कि लड़कों के चेहरे पर बाल आना इत्यादि। इसी प्रकार लड़कियों में होने वाले परिवर्तन ईस्ट्रोजन हार्मोन्स के द्वारा आते हैं। इन हार्मोन्स के उत्पाद का नियंत्रण एक अन्य हार्मोन द्वारा किया जाता है, जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इन शारीरिक परिवर्तनों के अतिरिक्त किशोर किशोरियां अधिक आत्मनिर्भर और भावात्मक रूप से परिपक्व भी हो जाते हैं। पहले की अपेक्षा किशोर किशोरियां अधिक स्वतंत्र और अपने प्रति अधिक सचेत हो जाते हैं। उनमें बौद्धिक विकास भी होता है, साथ ही वह सोचने विचारने में भी अधिक समय लेते हैं।